अस्सलाम वालेकुम, welcome to tiffin foodie. Tiffin foodie में आज हम आपके साथ एक नई रेसिपी शेयर कर रहे हैं। क्योंकि सर्दियों का मौसम है तो सोचा आपको Fish बनानी सिखाई जाए। और आ, पहले तो Fish सालन, Fish पकौड़ा तो आपको ट्राई किया ही होगा, लेकिन आज हम आपको नए स्टाइल से Fish Masala बनाना सिखाएंगे। तो चले शुरू करते हैं हम अपनी रेसिपी। तो देखते हैं इसके लिए हमें कौन से Ingredients चाहिए और इस जो आज हम रेसिपी Fish Masala बना रहे हैं उसको हम कैसे तैयार करेंगे। बहुत आसान है, इसको आप एक नए तरीके से बनाना सीखेंगे और इसको बहुत आसानी से अपने घर में भी बना सकते हैं और इंजॉय कर सकते हैं। ऑयल, पानी Optional है, Fish, धनिया, दही, प्याज का पेस्ट, टमाटर, हरी मिर्चों का पेस्ट, लाल मिर्च पाउडर, नमक, गरम मसाला, हल्दी, अदरक लहसुन का पेस्ट, कलौंजी, सौंफ, मेथी दाना, खुश्क धनिया का पाउडर, करी पत्ता, लेमन। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन पे जाकर सब्सक्राइब को प्रेस करें और साथ में लगे बेल आइकॉन को प्रेस करना भी मत भूलिएगा। इससे आने वाली हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए शुरू करते हैं हम अपनी रेसिपी। तो यहाँ पर हमने लिया है ऑयल। सबसे पहले ऑयल को अच्छी तरह से गर्म कर लेना है। इसके साथ हम इसमें डालेंगे मेथी दाना, कलौंजी, सौंफ, करी पत्ता। अच्छी तरह से इसे भूनेंगे। यहाँ पर अच्छी तरह से हमने भून लिया। इसके अंदर हम प्याज का पेस्ट डाल देंगे। प्याज के पेस्ट से बहुत ही अच्छी तरह से हमारा जो मसाला है वो तैयार होगा। इसको अच्छी तरह से भून लेंगे। प्याज हो चुका है, इसके अंदर हम अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। आप पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, नो इशू। इसको अच्छी तरह से भूनेंगे और इसके साथ इसमें हम ऐड करेंगे नमक। हस्बे ज़रूरत ही ऐड करेंगे क्योंकि Fish में ऑलरेडी नमक होता है, तो इसलिए हमने इसमें कम मिकदार में ही ऐड करना है। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और भूनेंगे।
इसके अंदर हम डालेंगे हरी मिर्चों का पेस्ट, क्योंकि हमने सुर्ख मिर्च पाउडर जो है वो कम ऐड करनी है। यहाँ पर हम ग्रीन जो चिली है वो ज़्यादा ऐड करेंगे। इसके साथ हम टमाटर ऐड करेंगे। इससे ग्रीन चिली से एक यूनिक टेस्ट हमारे पास डेवलप होगा। तो इसको अच्छी तरह से हमने भून लेना है सब चीज़ों को और पानी भी ड्राई कर लेना है। यहाँ पर हम ऐड करेंगे हल्दी, सूखा धनिया पाउडर फॉर्म में भी ले सकते हैं, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर। अच्छी तरह से इसको मिक्स कर रहे हैं, मज़ीद भूनेंगे। देखिए ज़बरदस्त टेस्ट आ चुका है। इसको पाँच से दस मिनट के लिए हल्की आंच पे भूनेंगे। यहाँ पर हम Fish को मैरिनेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने दही लिया है, इसके साथ नमक ऐड कर लेंगे। नमक हमने मसाले में भी ऐड किया, उसी हिसाब से हमने नमक इसमें ऐड करना है। हल्दी ऐड कर ली। बहुत ही ज़बरदस्त सी हमारी जो रेसिपी है तैयार होगी। इसके साथ हमने लाल मिर्च ऐड कर दी, इसमें हमने ज़्यादा लाल मिर्च ऐड की है। इसके साथ हमने इसमें सूखा धनिया पाउडर ऐड कर देना है और Lemon Juice ऐड कर दिया। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर लें। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मसाला ये जो हमारा Fish का मैरिनेट करने वाला वो तैयार हो चुका है। अच्छी तरह से मिक्स करके इसको हमने हाथों की मदद से Fish पे लगाना है। ये तैयार हो चुका है हमारा मसाला। यहाँ पर हमने ले ली Fish और Fish के साथ हमने इसको अच्छी तरह से ये देखें मैरिनेट करते जाना है और तमाम पीसीस को यूं रखते जाना है। इसी तरह से Fish को मैरिनेट करते जाएंगे और एक दूसरे के ऊपर रख देंगे ताकि ये मसाला जो है इनके ऊपर लगा रहे। अब हमने इसको एक से दो घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देना है। ये देखिए हमारा मसाला भुन चुका है और मैरिनेट भी हो चुकी है Fish. तो हमने Fish को हल्के हल्के हाथों से इसमें मसाले में ऐड कर देना है।
दही है तो इसलिए हमें पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। यहाँ पर अभी हमने Fish को भी ऐड किया है, Fish अभी कच्ची है तो इसको हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, क्योंकि जब जैसे ये पक जाएगी तो इसको हम इस तरह से मिक्स नहीं कर सकते, नहीं तो वो टूटेगी। तो इसको एक ही दफ़ा बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लें और इसको हल्की आंच पे दम के लिए पकने रख दें। ये देखिए हमारी Fish तैयार हो चुकी है, बहुत ही अच्छा कलर आ चुका है वह और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। तो अब हम इसके ऊपर धनिया स्प्रिंकल करेंगे। लीजिए Fish Masala तैयार हो चुका है, बहुत ही ज़बरदस्त ही हमारी रेसिपी तैयार हो चुकी है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा। इससे आने वाली हमारी हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। तब तक हमें दें इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।